नमसकार दोस्तों रादे रादे कैसे हूँ आप सब आई हूँ आप सब अच्छे होंगे सवस्त होंगे मस्त होंगे बोध बोध खुस होंगे वेल्कम टू माई न्यूव वीडियो तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ केवल दो चीजों से बोध ही टेस्टी मिठाई यहां मैं बना रही हूं मावे की परपी तो यहां पर मैंने मावा ले लिया है मावा मैंने घर पर ही बनाया था तो जितना मावा था उतनी ही इसमें चीनी एड कर देनी है तो बस इसको चीनी डालने के बाद कंटीनू चलाते रहेंगे जब तक यह गाडा ना हो जाए तो यह यह गाडा हो गया उसके बाद यह मैंने खाली कर लिया था और यह देखिए अब मैं इसको काटके देख रही हूँ लेकिन यहां मैंने जल्दबाजी कर थी थोड़ी सी काटने में अगर थोड़ा सा ठंबा हो जाता तब काटते तब ज्यादा अच्छे से कटता और है यहाँ में फोनता और एक हाथ से काट रही थी तो ये थाली घूम रही थी भार बार तो अच्छे से नहीं काट पाई लेकिन आप मैं बस थोड़ा सा ट्राइपोड लगाने का आलस कर गई तो अगर मोबाइल हाथ में नहोता तब ज्यादा ये अच्छे से कटती और एक मैंने गरम- देखते हैं हमारी बर्फी कैसी बनी है वैसे बहुत ज्यादा टेस्टी बनी थी बच्चों को और बर्डों को बहुत ज्यादा पसंद आती है और हमारे घर में तो मीठा सबसे ज्यादा पसंद करते हैं मतलों ना मक्का मिले या ना मिले मिठाई जरूर होनी चाहिए घर में कुछ ना कुछ तो मैं कुछ ना कुछ ऐसे बनाती रहती हूं तो यह देखें यहां पर ठंडा हो गया है ठंडा होने के बाद यह सारी बर्फी जो है मैं निकाल लेती हूं प्लेट में से तो देखें यहां पर भी मैंने थोड़ी सी जलबाजी करती है एक हाथ में मोबाइल औ तो बीच में से टूट गई येकिन आप आराम से उतारोगे तो ये टूटती नहीं है बीच में से और बहुत ही ज्यादा टेश्टी सोफ्ट बनती है ये बिल्कुल भी हाड़नी होती और खाने में बहुत ही ज्यादा टेश्टी लगती है एक दम मुम में घुल जाने वाली त तब तक के लिए बाबाई ठेकर फ्रेंड्स जाय माता दी झाल तक के लिए हुआ है तो जाय माता की उाम आद के लिए आद दिया दो